हाय एवरीवन, जय हिंद। आज के इस लेक्चर में हम लोग बात करेंगे marketing के कॉन्सेप्ट्स की, जिसमें हम कवर करेंगे production concept, product concept, selling, marketing and societal concept. तो शुरू करते हैं PRODUCTION CONCEPT से। ओके, PRODUCTION CONCEPT में क्या होता था कि मैक्सिमम PRODUCTION करनी है कंपनी ने, ठीक है। हम यहाँ समझेंगे कि क्या रीज़न था कि कंपनीज या प्रोड्यूसर्स मैक्सिमम PRODUCTION पे फोकस करते थे। ओके, जो PRODUCTION CONCEPT है ना, वो एक फ्रेंच इकोनॉमिस्ट थे, उनके लॉ पे बेस्ड है, और उस लॉ का नाम क्या था? Say's law. ओके, तो सेज लॉ था every supply creates its own demand. इसका मतलब है आप जो भी बनाओगे उसकी रेडीमेड डिमांड है आपके पास, आपका काम है सिर्फ बनाना। अच्छा, एक ऑर्गेनाइजेशन को सक्सेसफुल होने के लिए क्या चाहिए था? बस प्रोड्यूस करो, क्योंकि रेडीमेड डिमांड तो ऑलरेडी है आपके पास। लेकिन इसकी एक इम्प्लीकेशन है कि ये वाला जो लॉ था ना, ये सिर्फ पास्ट में ही ट्रू होल्ड करता था, आज के टाइम में नहीं। क्योंकि पास्ट में क्या होता था, सोर्सेज ऑफ सप्लाई बहुत कम होते थे, खरीदने वाले बहुत ज़्यादा, तब सप्लाई की स्कार्सिटी होती थी, यानी सप्लाई कम होती थी, तो जो भी बनाती थी ना कंपनी वो खरीदा जाता था। ओके, कंपनी कोई एफर्ट नहीं डालती थी कि PRODUCTION इन्हेंस की जाए, तो उस टाइम पे ये ट्रू होता था कि every supply creates its own demand, क्योंकि खरीदने वाले बहुत ज़्यादा थे एंड प्रोड्यूसर्स बहुत कम थे, है ना, कंपटीशन भी कम था, तो वो जो बनाएँगे ऑटोमेटिकली वो बिक ही जाएगा। क्योंकि एक तो देखो आउटपुट भी इतना कम होता था, मीन्स ऑफ PRODUCTION इतने पुअर होते थे, इतनी इतनी बड़ी मशीन्स लगा रखी है फिर भी सिर्फ एक या दो आउटपुट ही निकल के आ रहा है, तो इसीलिए ये उस टाइम पे ठीक लगता था, है ना। एंड कंपनीज ये लॉ फॉलो भी करती थी मैक्सिमम प्रोड्यूस करने के लिए। अच्छा, उसके बाद देखो बाद में क्या हुआ, ग्रेट डिप्रेशन आ गया, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, लोगों के पास खरीदने के लिए पैसा नहीं रहा, तो अगर अब कंपनीज ज़्यादा से ज़्यादा प्रोड्यूस करती जाएँगी, पहले स्कार्सिटी होती थी सप्लाई की, अब सप्लाई की अबंडेंस हो गई, तो अब क्या हुआ, मार्केट में सप्लाई सामान जो है वो पड़ा है लेकिन कोई खरीद नहीं रहा, है ना, लोगों के पास पैसा ही नहीं था खरीदने का डिप्रेशन के बाद। तो फिर ये सेज लॉ जो था उसकी एप्लीकेशन ख़त्म हो गई, है ना, कि every supply creates its own demand, ये चीज़ ख़त्म हो गई थी, नहीं रही, है ना। आगे हम पढ़ते हैं PRODUCT CONCEPT। Okay, PRODUCT CONCEPT में जो है ना फोकस मैक्सिमम प्रोड्यूस करने से शिफ्ट हो गया to the PRODUCT, to the quality of PRODUCT। इसमें फोकस था कि आप जितनी अच्छी क्वालिटी का PRODUCT बनाओगे उतना अच्छा होगा, है ना। अच्छी क्वालिटी होगी तो ऑटोमेटिकली PRODUCT बिकेगा ही, अच्छी क्वालिटी होगी तो आप डिफरेंशिएट कर पाओगे अपने PRODUCT को कॉम्पिटिटर के PRODUCT से, एंड ऑटोमेटिकली आपकी डिमांड बढ़ जाएगी। अगर हम एग्जांपल लेते हैं एप्पल का, आईफोन का, ठीक है, आईफोन का एग्जांपल लेके चलते हैं, हमें इन्फ्लुएंस नहीं होते हम, हमें पता है कि एप्पल बहुत अच्छे प्रोडक्ट्स देता है, ठीक है। तो अगर हमें पता है कि क्वालिटी अच्छी तो हम खुद ही ले लेंगे, तो अपने आप ही डिमांड क्रिएट होती जाती है, राइट। आगे चलते हैं SELLING CONCEPT की ओर। SELLING CONCEPT में फोकस हो गया प्रमोशन पे, ठीक है। सिर्फ आप अच्छी क्वालिटी का PRODUCT बना रहे हो ये सफिशिएंट नहीं है, क्योंकि फिर सभी कंपनीज ने PRODUCT CONCEPT में अच्छा PRODUCT बनाना शुरू कर दिया था, है ना। तो डिफ्रेंशिएट कैसे करोगे? फिर फोकस हो गया SELLING CONCEPT पे। SELLING CONCEPT में अब क्या होगा कि आप प्रमोशन करो, है ना, ह्यूज प्रमोशन करो, एग्रेसिव प्रमोशन करो, तभी कस्टमर्स जो होंगे अट्रैक्ट होंगे तुम्हारे PRODUCT की तरफ, ओके। क्योंकि ना कभी-कभी कस्टमर्स को, कंज्यूमर्स को पता भी नहीं होता कि आपका कोई PRODUCT है भी ऐसा, है ना, तो उसके लिए उनको एजुकेट करो। प्रमोशन के ना हम तीन ऑब्जेक्टिव्स देखते हैं, टू इन्फॉर्म, टू परसुएड और टू रीइंफोर्स, यानी टू रिमाइंड, ठीक है। अच्छा, ये है SELLING CONCEPT। अगर हम इसके एग्जाम्पल की बात करें तो हम सारा दिन अगर टीवी देखते हैं, हमें दिखता है कितनी एड्स आती है, है ना, सॉफ्ट ड्रिंक्स की, सोडा ड्रिंक्स की, भाई वो यही चीज़ तो फॉलो कर रहे हैं, वो प्रमोट कर रहे हैं अपने PRODUCT को। अगर आपको नहीं भी पता कि ऐसा कोई PRODUCT है तो आपको ऐड देख के तो डेफिनेटली पता चल ही जाएगा, है ना, क्योंकि आप टीवी तो देखते ही हो। आगे चलते हैं MARKETING CONCEPT की ओर। अच्छा, फिर आया MARKETING CONCEPT, जो पिछले सभी कॉन्सेप्ट से अच्छा है क्योंकि ये कस्टमर ओरिएंटेड है। बाकी कॉन्सेप्ट्स में फोकस PRODUCTION पे था, PRODUCT पे था, इसमें फोकस है कस्टमर पे। जो पहले के कॉन्सेप्ट्स थे ना, उनमें क्या होता था, PRODUCT पहले बन, बना दिया है ना, फिर कस्टमर को बेचते थे। MARKETING CONCEPT में हम पहले कस्टमर को अप्रोच करते हैं, उनकी नीड्स को, उनकी वांट्स को जान के फिर उसके अकॉर्डिंग ही PRODUCT बनाते हैं, ताकि उनकी नीड्स एंड वांट्स सेटिस्फाई हो पाए, हम कर पाए, ठीक है। The focus is not on finding the right customer for your product but right product for your customer. ऐसा नहीं करना कि पहले हमने PRODUCT बना दिया फिर ढूंढ रहे हैं कि कौन से लोग होंगे, है ना, जिनको हम PRODUCT, जो हमारे PRODUCT खरीदेंगे, ठीक है। यहाँ हम कस्टमर को अप्रोच करते हैं, उनकी नीड्स को ध्यान में रख के PRODUCT बनाते हैं, फिर रेडीमेड डिमांड तो होगी हमारे पास, ओके। ये है MARKETING CONCEPT जो सभी कॉन्सेप्ट से अच्छा है। आगे है हमारा लास्ट SOCIETAL CONCEPT। अगर हम इसकी बात करते हैं ना, तो SOCIETAL CONCEPT में क्या होता है कि कंपनी का फोकस जो है वो शिफ्ट हो जाता है, है ना, कस्टमर से। अब एक सिंगल कस्टमर से फोकस शिफ्ट हो गया सोसाइटी एट लार्ज पे, ठीक है। अच्छा, कंपनी मार्केट के जैसे रिसोर्सेज यूज करती है, है ना, तो कंपनी की ऑब्लिगेशन है कि वो रिटर्न में भी दे। अगर कंपनी सोसाइटी के रिसोर्सेज को यूज कर रही है तो उसका फर्ज बनता है कि रिटर्न में भी कुछ दे, है ना। इसमें फोकस होता है लॉन्ग टर्म सोसाइटल वेलफेयर की तरफ।
इसमें हम सोसाइटी के बारे में सोचते हैं, उनकी वेलफेयर के बारे में सोचते हैं। तो जो कंपनीज ऐसा करती है ना, उनका ऑटोमेटिकली प्रॉफिट भी बढ़ जाता है, क्योंकि कस्टमर कहीं ना कहीं सोचेगा ही कि हाँ ये तो रिस्पॉन्सिबल कंपनी है ना, अच्छे इनिशिएटिव्स ले रही है, सोसाइटी के भले के लिए कुछ काम कर रही है, तो इनके हम प्रोडक्ट्स खरीदेंगे। अगर हम इसका एग्जाम्पल लें, विद्या बालन की एक ऐड आती थी जिसमें वो किसी तेल को प्रमोट करती थी, मुझे नाम याद नहीं आ रहा, शायद आमला शिकाकाई समथिंग, पता नहीं। तो उसमें वो क्या बोलते थे कि इसका दो परसेंट जो है वो जाता है शिक्षा की ओर, एजुकेशन की तरफ। तो ये क्या है, वो सोसाइटी के लिए काम कर रहा है ना ये ब्रांड, जिसने ये सोचा कि हाँ दो परसेंट हम सोसाइटी को कंट्रीब्यूट करते हैं, शिक्षा की तरफ लगाते हैं। तो ये थे आपके सारे कॉन्सेप्ट जो हमने अच्छे से समझ लिए। कोई डाउट हो तो ज़रूर पूछ लेना, ठीक है। Thank you so much.